जी, कैसे हो आप सब? पहले तो आप मेरा करंट वेट देख लीजिए, 67 केजी हो गया है मेरा। मैंने करीबन करीबन पिछले सात आठ दिनों में डेढ़ किलो वज़न कम कर दिया है और मैंने कोई डाइटिंग भी नहीं करी है। मैं अच्छे से खाती हूँ, बस मैंने बाहर का कम कर दिया खाना, मीठा नहीं खा रही हूँ, मीठा छोड़ा है थोड़ा सा, बस कल रात को थोड़ा सा मीठा खा लिया था। मम्मी ने खीर बना रखी थी तो एक कटोरी मैंने खा ली थी। और ये देखो विहान ने छू छू कर रखा था ना इसके ऊपर, गद्दे के ऊपर, तो मैं अब डायपर ले आई हूँ विहान बाबू के लिए। कल गई थी दुकान से ख़रीद लाई थी। तो मैं ऐसे कह रही थी कि ना मैं अभी इसीलिए गद्दा नया नहीं खरीद रही, क्योंकि अभी फिर भी पता है क्या है, मम्मी डांट देते हैं, मना करते हैं डायपर पहनाने के लिए विहान को, बोलते हैं इसके रैशेज़ हो जाएंगे, एकदम भारी भारी गीला सा हो जाता है डायपर। तो रात को जैसे बाथरूम वाथरूम करता है तो मैं इसको ना मतलब जैसे इसकी जगह बदल देती हूँ, उसके कपड़े रात को उठ उठ के बदलती रहती हूँ, पर फिर यही बात हो जाती है। तो इसलिए मैं अब गद्दा नहीं खरीद रही नया, क्योंकि महंगा भी आता है गद्दा, सस्ता तो आता नहीं, कम से कम चार पाँच हज़ार रुपये का आएगा। और उसके बाद वो मतलब बच्चा अभी छोटा है मेरा, वो बिस्तर पे ही बाथरूम करता है, तो वो भी गद्दा मतलब ख़राब हो जाएगा। तो मैं सोच रही हूँ अभी पाँच छः महीने और रुक जाती हूँ, इतने मेरा बच्चा थोड़ा समझदार हो जाएगा, उसके बाद मैं नया गद्दा ख़रीद लूँगी, क्योंकि अभी ख़राब हो जाएगा वो वाला गद्दा भी, क्योंकि बच्चा बाथरूम करता है। तो यहाँ पे देखिए मैं अभी, ये मेरा सुबह का टाइम नहीं था, मेरा शाम का टाइम था। मैं अपना पता है मेरे मेरे को ना पता है क्या, सुबह टाइम नहीं मिलता इतना ज़्यादा, मेरे को दो तीन बजे टाइम मिलता है घर की साफ़ सफाई करने का, तो मैं उसी टाइम घर की सफाई कर लेती हूँ पूरे घर की, क्योंकि उससे पहले सुबह सुबह जब मैं सो के उठती हूँ तो सबसे पहले मेरे को क्या करना होता है, मेरे को ना विहान के कपड़े बदलती हूँ, विहान पोटी कर देता है तो विहान का मतलब वो सब देखना होता है, और फिर सुबह सुबह विहान को कुछ खिलाना होता है। तो सुबह ब्रेकफास्ट में विहान को या तो मैं एक केला खिला देती हूँ, या फिर जैसे अनार होता है, अनार छील के खिला देती हूँ, कई बार मम्मी खिला देते हैं सुबह सुबह। तो हल्का खाना खाता है सुबह विहान। उसके बाद जैसे थोड़ा बहुत फिर मैं जैसे रसोई का खाने का पहले करती हूँ, मैं सफाई का बाद में करती हूँ, जैसे मैं दाल वाल चढ़ा देती हूँ मतलब रसोई में। तो ये चीज़ होती है, मेरा इसी तरीके से रूटीन चलता है। और पता है मतलब मैं ना मतलब मैं पता नहीं कैसी हो गई हूँ सच में, मतलब ये मतलब मेरी लाइफ में जब सनी के जाने के बाद मतलब अब ना पता है क्या होता है मेरे साथ, मैं मतलब थोड़ा-सा अंदर ही दिल में थोड़ा-सा डर सा बैठ गया है, तो भगवान को याद करती रहती हूँ पूरे टाइम कि भगवान प्लीज़ आज का दिन सही जाए, प्लीज़ प्लीज़ अच्छा जाए, बस सब लाइफ में आगे अच्छा हो। तो यहाँ पे आप देख लीजिए मैं यहाँ पे झाड़ू लगाती हूँ। और पता है आपको मैं ना मतलब आ, मेरी वीडियोस के नीचे जो कमेंट्स होते हैं मेरे को ना पता है पढ़ते हुए भी डर लगता है। मेरा ना दिल वैसे ही कमज़ोर है, मैं कमज़ोर दिल की इंसान हूँ, <laughs> मेरा वो ना घबराहट होने लग जाती है। और फिर जब मैं कमेंट्स देखती हूँ ना मतलब ये है, वो है, ये है, मतलब मेरे ना अंदर ही दिल में धक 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 होने लग जाती है, मेरा हार्ट बीट तेज़ हो जाती है पढ़ के। और फिर मैं क्या करती हूँ, मैं ना एकदम से बैक करती हूँ, मैं से मैं एक कमेंट पढ़ने लगूँगी और वो फिर मैं छोड़ दूँगी बीच में पढ़ना, जब मैं देखूँगी कि मेरे को पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं, फिर दूसरा कमेंट पढ़ने लगूँगी, वो बीच में छोड़ दूँगी, फिर क्या करती हूँ मैं बैक कर दूँगी और फिर फ़ोन साइड में रख के जैसे बेड पे दूसरे कोने में जाके चुपचाप बैठ जाऊँगी और ऐसे देखने लग जाऊँगी। मैं सोचूँगी यार क्या है। तो ये चीज़ होती है। और आपको मैं बताना चाहूँगी, रात को मेरे को सपना आया था कि ना, क्योंकि ना मैंने कल कमेंट्स पढ़े तो कमेंट्स में ना किसी बार बार सब ये बोल रहे थे कि टाइल्स अच्छी नहीं लग रही, अच्छी नहीं लग रही, इसे तो पहले ही अच्छा लग रहा था घर। तो मेरे को ना सपना आया, सपने में मेरे को आया कि सलमान खान के घर में भी यही वाली टाइल्स लगी हुई है और मैंने वीडियो बनाया फिर, और वीडियो बना के मैंने बोला कि ये देखो आप मेरे घर की टाइल्स को बेकार बोल रहे थे ना कि अच्छी नहीं लग रही, तो ये देखो सेम टू सेम डिज़ाइन है, सेम टू सेम कलर है और same to same tiles Salman Khan के घर में भी लगी हुई है। मैंने ऐसे दिखाया, मैंने सपने में दिखाया, मतलब वीडियो बना के पूरा पूरा प्रॉपर। और फिर आप सब बोल रहे थे कि हाँ निधि सही कह रही थी, सलमान खान के घर में भी वही टाइल है जो कि निधि के घर में है, तो निधि के घर की टाइल्स अच्छी है। मतलब एक्चुअली पता है क्या हो रहा है, मेरी ये जो टाइल्स है ना, वैसे आप बाय फेस देखोगे बहुत अच्छी टाइल्स है, लेकिन ना इनकी ना ग्रेस आ नहीं रही है, जैसे वीडियो में नहीं आ रही है। अ, वैसे आप देखोगे ना तो मैं जब सो के उठती हूँ ना सुबह, तो मेरे को मेरा कमरा बहुत सुंदर लगता है जब मैं इन टाइल्स को देखती हूँ अपने पूरे कमरे में। लेकिन ये वीडियो में ना जैसे थोड़ी मटमैली सी दिखती है, क्योंकि इसका थोड़ा कलर ऐसा है मतलब टाइल्स का। तो अब मुझे समझ नहीं आता कि मतलब मैं कब, मेरे को मैं सोचती हूँ कि मैं आपको एक्चुअली जैसी दिखती है मैं कैसे दिखाऊँ आपको, मेरे को समझ नहीं आता। और यहाँ पे देखो मेरे से टीवी गिरता, मैं इसकी डस्टिंग कर रही थी, क्योंकि जब मिस्त्री भैया लोग गए थे ना तो धूल मिट्टी के बाद ना अभी तक डस्टिंग नहीं हुई है। तो अभी मैं यहाँ पे टाइम मिला था मुझे, फ्री हुई थी। और ना ये ना आदत बहुत ख़राब बनती जा रही है हमारी भी ना, जैसे जो भी सामान होता है ना सोफ़े पे रख देते हैं। तो ये देखिए मैंने ना ओपन कर दिया, ये पर्दा भी मैंने खोल दिया है यहाँ पे, इसको अभी मैं डस्टिंग कर रही हूँ। और मैं पुराना पुराना टावल तो नहीं है, टावल तो नया है, पर ये धोने का था तो फिर मैंने इसी से ही डस्टिंग कर लेती हूँ। तो यहाँ पे देख लीजिए, अभी एक बार मैं यहाँ का थोड़ा सा सफाई कर दूँ, उसके बाद मैं झाड़ू भी लगा लूँगी और मैं पोछा भी कर दूँगी, क्योंकि ना पोछा पोछा एक बार भी नहीं हुआ घर में, तो अब मैं डेली पोछा भी लगा दिया करूँगी, क्योंकि ना जैसे बाहर से गंदे पाँव आते हैं तो थोड़ी सी मिट्टी हो जाती है। और ना मेरे को ना, मैं आज सोच रही हूँ कि ना मैं ना कैमरे में ना वीडियो ना बनाऊँ और ना पूरे घर की ना अच्छी वाली सफाई कर दूँ, मतलब बढ़िया वाली, मतलब पूरा जचा दूँ घर की, जहाँ पे जो चीज़ होनी चाहिए वो करके उसके बाद आपको मतलब बस एक डेढ़ मिनट का ना मतलब वीडियो दिखा दूँ कि हाँ देखो मेरा घर मैंने पूरा सेट कर दिया, आ, हो गया मेरा घर पूरा तैयार सेट हो गया। मैं यही चीज़ सोच रही हूँ कि मैं ऐसे कर देती हूँ, क्योंकि ना बच्चे के साथ ना मतलब जैसे बहुत ज़्यादा ना और भी मतलब पता है क्या होता है कि जैसे मैं एक कमरा साफ़ करती हूँ, उसके बाद ना जैसे कमरा भी देखो मेरा घर इतना कोई बड़ा तो है नहीं, चलो फर्नीचर तो देखो इतना ही है मतलब ज़्यादा ज़्यादा भी नहीं है, कम भी नहीं है, ये कह सकते हो कि आप ज़्यादा हैं मतलब इस हिसाब से, क्योंकि देखो एक कमरा है जिसमें बेड भी है, दो सोफ़े हैं, दूसरा कमरा मेरा खाली खाली सा ही है। और ये वाली जो था ना कंबल, मैंने जो बांटने के लिए लेकर आई थी, आप में से कुछ के कमेंट्स भी आ रहे थे कि आपने अपने यूज़ में लगा लिए, तो मैं आपको बताना चाहूँगी मैंने दो तीन कंबल उसमें से अपने विहान के लिए रख लिए, क्योंकि मम्मी बोल रहे थे बोल रहे थे क्योंकि मेरे पास खुद के पास कंबल नहीं थे, मतलब जैसे छोटे मतलब इस तरीके के हल्के कंबल, क्योंकि अब सर्दियों का टाइम है, विहान सुसु वगैरह कर देता है तो उसके नीचे बिछा देती हूँ मैं, तो ये ठीक रहते हैं छोटे बच्चे के लिए, क्योंकि ठंड का टाइम है तो कंबल में ठंड भी सही रुकती है, तो मैंने इसलिए दो तीन रख दिए हैं। और ये डेकोरेशन के पीस हैं, ये मैं थोड़ा सा इनको जचा के ढंग से लगा देती हूँ। और ये ना स्वेटर के लिए मेरे को डांट पड़ रही, पता है मम्मा मेरे को ना, मम्मी को पस, मम्मी ना जैसे अपने कपड़े अलग रखते हैं, जैसे उनको पसंद नहीं है, जैसे उनके कपड़े वो ही पहनते हैं, मतलब उनको ये पसंद नहीं है जैसे मैं उनके कपड़े पहन लूँ फिर वो पहन ले। तो मेरी मम्मा बोल रहे थे, मेरी मम्मा आए फिर बाज़ार गए थे, तो जब आए ना मेरी मम्मी बोलते कि ना ये स्वेटर जल्दी से उतार दूँ, ऐसे मत किया कर, तू मेरे कपड़े मत पहना कर। और पता है क्या, मेरे को ना अपने कपड़ों से ज़्यादा ना ये मम्मी के स्वेटर ना क्योंकि कंफर्टेबल ज़्यादा लगते हैं, क्योंकि उनके थोड़े ढीले ढीले से होते हैं। तो मैंने ना इस बार जो मतलब अमेज़ोन होल कर रहा है, मतलब करूँगी मैं इस महीने, तो उसमें ना मैंने पता है क्या क्या ऑर्डर किया है, मैं आपको बताती हूँ। मैंने एक तो स्वेटर ही ऑर्डर कर लिया इसी तरीके का खुद के लिए, थोड़ा ढीला ढाला सा, मतलब गर्मियों का, मतलब मेरे पास स्वेट शर्ट्स तो थी पर स्वेटर मेरे पास कम है, या तो मेरे पास जैकेट है या स्वेट शर्ट है। और ना जैकेट ना घर पे पहनने का मन नहीं करता, मतलब बाहर तो पहन लो, और स्वेट शर्ट में आना थोड़ी ठंड ना कम, मतलब मेरे को ज़्यादा लगती है, मतलब ज, अब जो जनवरी का महीना है ना उस उसके हिसाब से मुझे स्वेट शर्ट नहीं भाती, तो मेरे को ना स्वेटर चाहिए, मतलब जिसमें अच्छी वाली, जिसमें थोड़ी अच्छी बढ़िया ठंड रुके। तो मैंने एक ना स्वेटर ऑर्डर करी है, मैं आपको दिखाऊंगी। और इसके अलावा ना आपने देखा ही होगा कि मेरे भाई ने भी कल एक वीडियो डाला था, उस वीडियो के थंबनेल में सात फरवरी लिखा हुआ था ना कि मेरी शादी है सात फरवरी को। तो अभी मुझे कंफर्म तो कुछ नहीं है कि सात को है नहीं है, क्योंकि देखो अभी क्या क्या चीज़ें चल रही है, कल को अब इतना मतलब अभी आपको भी पता है ना कोरोना फैला हुआ है, कल को कोई भी गाइडलाइंस आ जाए तो क्या पता क्या हो आगे, और क्या पता कह दे कि नहीं फरवरी में नहीं है मार्च में कर रहे हैं या आगे कर रहे हैं, मुझे नहीं मालूम उस चीज़ का, क्या पता फरवरी में ही हो। तो उस हिसाब से, लेकिन मुझे अगर अगर सात फरवरी को मेरे भाई की सही में शादी है तो उस हिसाब से तो फिर मेरे को तैयारियां करनी चाहिए, क्योंकि मेरे पास एक ही महीना रह गया है ना, तो मुझे अब अपनी लाइफ को थोड़ा पॉजिटिव तरीके से सोच के आगे के लिए सोचना चाहिए। तो मैंने ना तैयारी कर रही हूँ, इसीलिए मैंने ना पता है क्या किया, इस महीने ना मैंने दो जोड़ी ना सैंडल्स की ऑर्डर करी है। मतलब उस पिक सॉरी उसमें जो अमेज़ोन हॉल है ना उसमें मैंने कर दी। एक मैंने मेरी मम्मी के लिए कर दी मतलब मेरे को ज़्यादा हील वगैरह मैं पहनती भी नहीं हूँ। और एक मैंने खुद के लिए कर दी, क्योंकि ना फिर जैसे मतलब मैं सोच रही थी कि ना फिर जैसे कभी कोई फ़ंक्शन हो, कुछ हो तो बंदा पहन ले। और इसके अलावा मैंने ना खुद के लिए, क्योंकि मेरा ना हाथ खाली खाली रहता है और आप सब मेरे को बोलते हो बोलते हो कि आप अपने हाथ में कुछ पहन लिया करो। तो मेरे को ना घड़ी मैंने, पता है मैंने कल, आप यकीन नहीं करोगे, कल रात को बैठ के मैंने दो घंटे में अमेज़ोन पे लगी रही लगी रही लगी रही। मैंने इतनी घड़ियाँ बस देखी, इतनी ज़्यादा। मतलब खुद मेरे को तब समझ आया कि मुझे वो चीज़ का बहुत ज़्यादा शौक़ है, मुझे पसंद है वो चीज़। तो मैंने ना मतलब खुद के लिए एक वॉच पसंद करी और मैंने वो मतलब चूज़ कर ली, लेकिन मैंने दो तीन और रख दी मतलब उसमें संभाल के। मैंने कहा कि ये भी देखूँगी मैं, अच्छी लग रही थी। मतलब मेरे को ना ऐसा नहीं है कि बहुत महँगी वॉच मैं ख़रीद रही हूँ या कुछ है। मैं मतलब ऐसी ही नॉर्मल वॉच है मतलब स्टाइलिश दिखने में भी अच्छी लगे और मतलब काम भी चलता रहे। तो एक वो वाली भी घड़ी आती थी ना पहले के टाइम में, एक सोनाटा की आती थी मतलब फ़ीते वाली घड़ी बोलते थे, वो घड़ी पता है मेरे को, मैंने ना जब मैं नौकरी करने शुरू करी थी आज से पाँच साल पहले, तब मैंने ना मतलब ऐड टू कार्ट करी थी और मेरे को था कि मैं ना ख़रीदूँगी और मैं जॉब पे जाऊँगी ना जब तो मैं हाथ में पहना करूँगी और मैंने आज तक वो घड़ी नहीं खरीदी और मैं कल भी सोच रही थी कि मैं ख़रीद लूँ वो वाली घड़ी, क्योंकि मैं हमेशा से सोचती थी वो वाली लेने की, ज़्यादा महँगी भी नहीं थी वो ना, पाँच सौ छः सौ की रेंज की और कंपनी की थी, ठीक थी, लेकिन मैंने इस बार भी वो वाली नहीं ली, मैंने अभी भी ऐड टू कार्ट करके रखी हुई है। मुझे लगा कि वो तो थोड़ी फॉर्मल सी है, जैसे नौकरी वगैरह पे जाओ तो मेरे को तो अभी पार्टी वियर घड़ी चाहिए थोड़ी सी, तो जो थोड़ी स्टाइलिश सी भी लगे, तो मैंने दूसरी टाइप की ऑर्डर कर दी। तो अब मैं देखो दूसरे कमरे में भी थोड़ा झाड़ू लगा देती हूँ और इस कमरे में ना ये इतनी जगह मैंने इसीलिए खाली करवाई है, करी है, ताकि ना विहान यहाँ पे थोड़ा सा खाली जगह में थोड़ा घूम फिर सके। थोड़ा सा अब यहाँ पे क्या करता है ना, विहान साइकिल चला लेता है, तो बाहर मैं इसको अब निकालती नहीं हूँ, बिल्कुल भी नहीं निकालती। आपने भी देखा होगा पहले कुछ दिन तो बाहर निकाल देती थी, अब मैं दरवाज़ा भी नहीं खोलती अपने घर का, क्योंकि जिस हिसाब से केस आ रहे हैं ना, मेरे को मेरा बच्चे को प्रोटेक्ट करके रखना है। बस मेरे मन में ये रहता है कि ना मेरा बच्चा थोड़ा सेफ़ रहे। अब मेरा भाई भी बाहर गया था कहीं, मतलब आपने भी देखा था प्लेन वगैरह की उसकी वीडियो आई थी, तो वो भी देखो यहाँ नहीं आया एक बार भी बच्चे से मिलने के लिए। उसने भी अपने आप को मतलब ये लगा लो अभी सेपरेट मतलब एक तरीके से वैसे रखा हुआ है खुद को, मतलब उसकी मतलब उसने दोबारा से जैसे रीटेस्टिंग होती है करवा रखा है, तो उसका रिपोर्ट आ ही जाएगी आजकल में, शायद आ भी गई हो। पर फिर भी देखो मैं तो पूरी सेफ्टी रख रही हूँ बच्चे की, बल्कि मैं मम्मी को भी कहती रहती हूँ मम्मी मास्क पहनो, मतलब खुद के लिए डर नहीं लगता, खुद के लिए नहीं लगता मन में कि मेरे हो जाएगा, नहीं, लेकिन बच्चे के लिए बहुत लगता है, क्योंकि विहान मेरी जान है, इसको मुझे बचा के रखना है। तो ये रीज़न है कि मैं इसको भी अंदर अंदर ही रखती हूँ बिल्कुल। और मैं ना कई बार तो मैं मम्मी और भी परेशान हो जाते हैं मेरी इस आदत पे, क्योंकि मैं मम्मी और को कहती रहती हूँ, मम्मी पैदल मत जाओ, ऑटो में मत जाओ, पापा जी के साथ चले जाना, कार में चले जाना, ऐसे मत जाओ, हाथ धो लो, मतलब बहुत मेरे को रहता है। तो ये ना पार्सल मेरा कई दिन का आया हुआ था, आपको पता ही है मेरा अंदर से ना डरी सहमी सी रहती हूँ, <laughs> मतलब अंदर से घबराहट सी बहुत होती है। तो मैं इस तरीके की बुक्स खुद के लिए ऑर्डर करती रहती हूँ, कुछ मोटिवेशनल बुक्स, ताकि मैं थोड़े बहुत पन्ने ही पढ़ती हूँ, ज़्यादा नहीं, कभी पाँच छः पन्ने पढ़ लिए फिर मतलब रख दी बुक, इस तरीके से। तो मैंने ये रॉबिन शर्मा ऑथर की बुक थी, ये मैंने पहले पढ़नी रखी थी, तो मेरे को लगा चलो ये वाली बुक हम पढ़ेंगे। अभी मैं ये वाली बुक शुरू नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैंने अभी ना रिसेंटली मंदिरा बेदी की बुक है एक, the happy for no reason, मैं आपको वो बुक भी दिखाती हूँ। पहले मैं इसको फ्रिज पे रख देती हूँ। ये देखो मैंने ड्रायर भी यहीं रखा हुआ है अभी फ्रिज के ऊपर ही, मैंने उस दिन यूज़ किया था। तो ये देखो ये मेरा पूरा कलेक्शन है। मुझे किताबों का बहुत ज़्यादा शौक़ है, बहुत ज़्यादा। मतलब मैं तो मतलब मैं ना अपने अपनी जब भी मेरे पास अगर पैसे अगर फालतू होते हैं तो मैं बुक्स ही ख़रीदती हूँ, मैं कपड़े नहीं ख़रीदती हूँ, कुछ और सामान नहीं ख़रीदती हूँ। अगर खुद अपने पैसों से लेना हो तो मैं बुक्स ले लेती हूँ और मैं पढ़ती भी हूँ। मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है, मैं थोड़ी संभलती हूँ इन किताबों को पढ़ने के बाद। तो यहाँ पे मैं आपको बाय बाय बोल रही थी और अपनी ये बुक अब मैं पढ़ूँगी। और विहान भी आ गया था यहाँ देखो बाय बाय बोलने के लिए। तो हाँ जी, मैं आपको और विहान बाबू भी देखो आपको टाटा कर रहा है। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, मिलते हैं। अब मैं अपनी बुक पढ़ूँगी। अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।